हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel jigyasaaa tips and tricks में। आज हम बात करेंगे कि Pressure Relief Valve क्या होता है और इसकी Working क्या-क्या होती है, कौन-कौन सी एप्लीकेशंस के ऊपर ये यूज़ करते हैं और हम इसको कैसे सेट कर सकते हैं और इसकी Working प्रिंसिपल क्या होता है। तो Pressure Relief Valve को हम Safety Valve भी बोल सकते हैं। तो आज की पूरी video इसी टॉपिक के होगी। आशा करता हूँ कि आप video को अंत तक जरूर देखोगे। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन भी जरूर ऑन कर लें, जिससे आपको नई-नई video आती रहेगी। इससे पहले मैंने भी video बनाई थी Types of Valve क्या-क्या होते हैं, चेक वाल्व और Globe Valve के बीच में डिफरेंस क्या-क्या है। अगर वो आपने video नहीं देखी तो आप लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे जरूर दे दूंगा, तो आप video जरूर जाके देखते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपनी video. पहले हम जान लेते हैं कि Pressure Relief Valve, जिसे हम अपनी भाषा में Safety Valve भी बोल सकते हैं, वो क्या होता है और Working क्या होती है। A pressure relief valve is a safety valve that safeguard system from excessive pressure, preventing potential accidents. They are used in applications where proper pressure level are important for safe operation, such as oil, gases, power, steam generation या central heating system. अगर मैं अपनी आसान भाषा में अगर मैं बोलूँ तो Pressure Relief Valve को हम बोलते हैं Safety Valve. Safety Valve का मतलब ही ऐसा है कि हम इसको वहाँ हमें चाहिए जहाँ पे बहुत ही safety की Precautions है। मान लो कि कोई Application है, जैसे किसी का कोई आपने सेट किया है pressure, अब वहाँ पे चाहते हो कि उस सेट pressure से ज़्यादा pressure आपके एरिया जहाँ पे भी आप कहीं एयर यूज़ कर रहे हो या Steam या वाटर एप्लीकेशंस है, वहाँ उससे ज़्यादा pressure इंक्रीज नहीं होना चाहिए। तो Safety Valve उसी पर्पस के लिए काम आता है। आगे हम इसकी Working भी जानेंगे, कंस्ट्रक्शन भी जानेंगे और कैसे हम Safety Valve इंस्टॉल कर सकते हैं और कैसे इसको सेट करते हैं उसके बारे में भी जानेंगे। पहले हम जान लेते हैं कि कौन-कौन सी एप्लीकेशंस के ऊपर Safety Valve काम करता है। फर्स्ट नंबर पे आता है steam, water and gaseous test के ऊपर भी हम Safety Valve यूज कर सकते हैं। अगर हम Steam की बात करें तो Steam पे आता है Boiler, आप अगर इंडस्ट्री में काम करें तो आपने बॉयलर्स वगैरह देखे होंगे, वहाँ पे Safety Valve इंस्टॉल किए रहते हैं। Heating and Cooling हेडर्स जो भी रहते हैं, जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग की वेसल्स रहती हैं, जहाँ फार्मा प्लांट है या कंज्यूमर्स प्लांट है, जहाँ पे मिक्सिंग वेसल्स होती है, वहाँ जब भी हम Steam के साथ Heating या चिल्लर के साथ Cooling करते हैं तो जो वो हेडर्स रहते हैं उनके ऊपर भी Safety Valve हमेशा इंस्टॉल किए रहते हैं, क्योंकि ये अगर मान लो कि हेडर पे प्रेशर ज़्यादा इंक्रीज हो रहा है तो वो आपकी जो मिक्सिंग वेसल है उसको डैमेज कर सकता है, इसलिए Safety Valve वहाँ पे लगाना बहुत ही ज़रूरी है। तीसरे पे आता है कंडेंसेट टैंक्स और पीआरएस स्टेशन। उसके बाद हम वाटर की Application पे बात करें तो पंप के आउटलेट पे भी हमेशा Safety Valve आपको देखने को मिल जाएगा और कोई भी वाटर स्टोरेज टैंक है वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। अगर पाइपलाइंस की बात करें तो जैसे ऑयल की लाइंस हो गई, लंबी लंबी काफ़ी डिस्टेंस वाली ऑयल्स जो भी लाइंस रहती हैं, अगर वाटर ट्रांसफ़र की लाइन होती है वहाँ पे भी Safety Relief Valve ज़रूर लगे रहते हैं, क्योंकि एंड टू एंड कहीं ना कहीं प्रेशर हमेशा इंक्रीज हो सकता है। चांस जहाँ पे भी आपको इंक्रीज करने के हो तो वहाँ पे सेंटर में Safety Valve ज़रूर लगाया जाता है। तीसरे पे बात करते हैं गैसेस में। गैसेस में हमारे साथ आ जाते हैं कंप्रेसर्स और जितने भी कंप्रेसर्स की स्टोरेज वेसल्स रहती हैं, गैस स्टोरेज टैंक रहते हैं, वहाँ पे Safety Valve आपको हमेशा इंस्टॉल मिल जाएंगे। अगर नहीं है तो आप वहाँ पे लगा भी सकते हो। आगे हम जानते हैं कि Safety Valve काम कैसे करता है, उसके क्या-क्या पार्ट्स रहते हैं। पहले पे आता है इसका इनलेट नोजल, जहां से भी प्रेशर इंक्रीज हो रहा हो या इंस्टॉल हो रहा हो। वाल्व सीट आएगी, सीट होल्डर आएगा, वाल्व बॉडी आएगी, set pressure adjustment screw, cap, spring, bonnet and seal. ये कुछ इसके कॉमन पार्ट रहते हैं, अगर Safety Valve में आपको जरूर दिख जाएंगे। जैसे ये स्प्रिंग रहता है और यहाँ पे पांच नंबर पे जैसे मैंने बताया वो सेट प्रेशर एडजस्टमेंट स्क्रू, जो ये पांच नंबर पे सेट एडजस्टमेंट स्क्रू है, अब हम इसी स्क्रू के साथ इसको प्रेशर सेट करते हैं। तो कुछ ऐसी Application रहती है जैसे पाइपलाइंस के बीच में हम pressure relief valve, safety valve हम इंस्टॉल कर सकते हैं। आगे हम थोड़ा सा एग्जांपल लेके समझते हैं कि किस किस जगह पे, जैसे मैं बॉयलर की बात करूं, Steam Application के ऊपर हम कैसे Safety Valve इंस्टॉल करेंगे, तो इसका पर्पस क्या हुआ और कैसे ये Working करता है, इसको एग्जांपल के साथ से समझते हैं। जैसे कि मान लो मेरी Steam की लाइन है, जहाँ से Steam बॉयलर से Steam जनरेट हुई और पाइपलाइन के थ्रू जहाँ पे मेरे को Heating करवानी है वहाँ पे Steam डिस्चार्ज हुई। तो पाइपलाइंस के बीच में ये मेरा पीआरवी वाल्व रहता है, प्रेशर रिड्यूसिंग रेगुलेट वाल्व बोल सकते हैं, प्रेशर रिड्यूसिंग वाल्व भी कई बार इनको बोलते हैं, पीआरवी इनको बोलते हैं। ये प्रेशर रेगुलेटिंग वाल्व रहता है। तो मान लो कि मेरी जो Application है, मेरे को यहाँ पे हमेशा मुझे जहाँ पे फाइव के जी प्रेशर ही चाहिए। मेरी ये Application है जहाँ पे भी ये Steam जा रही है, मान लो कोई वेसल्स है Steam की, जहाँ पे मिक्सिंग वेसल है, उसको Heating करने के लिए मेरे को सिर्फ पाँच के जी की ज़रूरत है। और जो बॉयलर का मेरा आउटलेट का प्रेशर है वो मेरा टेन के जी बार पे मेरा बॉयलर का ऑपरेशन है। अब होता क्या है, क्योंकि टेन के जी और मुझे मेरी रिक्वायरमेंट है फाइव के जी, हमेशा Steam को हाई प्रेशर पे जनरेट करता है, क्योंकि ये Steam का लॉसेस और टेम्परेचर इंक्रीज करने के हमेशा काम आती है। अगर आपको नहीं इसके बारे में जानना है तो मैंने एक video इसके ऊपर भी बनाई हुई, वहाँ पे आप जरूर देखो। तो आज की video में हम पीआरवी के बात कर रहे हैं तो हम पीआरवी पे ही थोड़ा सा बात करेंगे। तो मान लो कि मेरा दस के जी का सेट पॉइंट है, तो मैंने यहाँ पे जो प्रेशर रेगुलेटिंग वाल्व रहता है इसकी Working होती है, इसको हम प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ से इसको कंट्रोल कर दिया फाइव के जी तक, और मेरे गेज में आउटलेट में भी मेरे को फाइव के जी यहाँ पे मेंशन हो रहा है। अब मेरा जो Safety Valve है, अब मेरी रिक्वायरमेंट है यहाँ पे फाइव के जी। अब Working कैसे करते हैं, अब Working को थोड़ा सा समझ लेते हैं। जो भी यहाँ पे ये आप देख पा रहे हो, इसका जो एडजस्टेंट स्क्रू रहता है, यहाँ पे हम जब कैप इसकी ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको स्क्रू मिल जाएगा। हम इसको धीरे धीरे टाइट करेंगे और लूज करेंगे। अगर ये ब्लो हो रहा है, मान लो कि यहाँ पे मेरी पाइप है और यहाँ से मेरी Steam ब्लो हो रही है, ब्लो होने का मतलब है कि इसकी जो वैल्यू है, इसका जो सेट पॉइंट है वो फाइव के जी से अबव जा रहा है। तो हम इसको क्या करेंगे, जहाँ पे जो स्क्रू रहेगा इसको हम थोड़ा-थोड़ा टाइट करना शुरू कर देंगे जब तक कि ये ब्लो जो है Steam वो पूरी तरह बंद ना हो जाए। जैसे ही बंद होगी, मतलब कि यहाँ पे जो मेरा पाँच के जी प्रेशर मैंने सेट किया हुआ था, अब इस लाइन में ये पाँच के जी प्रेशर मुझे दिखना शुरू हो जाएगा। तो आप बात करोगे कि जब पीआरवी ये सारे काम कर रहा है, पाँच के जी प्रेशर हमने यहाँ पे सेट कर दिया, आउटलेट में भी पाँच के जी प्रेशर सेट कर दिया, अब इस Safety Valve की क्या ज़रूरत है?
तो हमेशा Safety Valve को एक प्रिकॉशंस के तौर पे यूज़ करते हैं। बाई चांस ये मैकेनिकल टाइप का पीआरवी रहता है और यहाँ पे भी सेट प्रेशर लगा रहता है 10 केजी, क्योंकि हाई प्रेशर पे Steam जनरेट हो रही है। अगर 10 केजी Steam हमारी वेसल तक पहुँच गई तो वो वेसल हमारी डैमेज हो सकती है। इसी की प्रिकॉशंस को देखते हुए हमें डबल सेफ्टी हमेशा यूज़ करते हैं सिस्टम में। बाई चांस ये हमारा पीआरवी, क्योंकि ये मैकेनिकल टाइप का पीआरवी रहता है, रस्टिंग की वजह से कुछ ना कुछ किसी रस्टिंग हो सकती है या कुछ पार्ट इसके डैमेज होने की वजह से अगर ये 10 KG steam pass by chance अगर पास कर दी तो ये 10 केजी की 10 केजी हमारी मिक्सिंग वेसल में पहुँच जाएगी, अगर हमने सेफ्टी रिलीफ वाल्व नहीं लगाया होगा। तो अगर हमने Safety Valve रिलीफ वाल्व लगाया होगा, बाई चांस कभी ये वाल्व फंक्शनिंग करता है या किसी भी वजह से प्रेशर ये रिलीज कर देता है, तो ये जो Safety Valve होगा हमने जो 5 केजी पे सेट किया है, ये ऑटोमेटिक इसका जो ये स्प्रिंग रहेगा अपने आप अप डायरेक्शन में हो जाएगा और जो हमारी Steam रहेगी यहाँ से ब्लो हो जाएगी। इसलिए Safety Valve जरूर लगाया जाता है, क्योंकि हमारी मिक्सिंग वेसल या कोई भी Application है वहाँ तक सेफ्टी या हाई प्रेशर पहुँच ही ना पाए। तो ये यहाँ से 5 केजी के अब जैसे ही प्रेशर इसकी लाइन तक ये सेंस करेगा, ये अपने आप ही ब्लो कर देगा और आगे हमेशा 5 केजी प्रेशर ही ये रिलीज करेगा। तो इसलिए हमेशा Safety Valve को लाइंस के बीच में लगाया जाता है प्रिकॉशंस के तौर पे, और ये जरूरी भी काफ़ी है। आगे हम दूसरा एग्जांपल समझ लेते हैं कि और कहाँ पे ये Safety Valve आपको दिख जाएंगे लगे हुए। तो ये छोटा सा एक मेरा एयर का डिज़ाइन है जो कि इंडस्ट्री में हमेशा यूज़ होता है। तो आपको पता है ये कंप्रेसर जो रहते हैं वो एयर का प्रेशर या कंप्रेस एयर करते हैं, जिससे जो इन्वायरमेंट की एयर होती है उसको सक करके ये इसका प्रेशर जनरेट करता है कोई भी Application के लिए, जहाँ पे आपको कोई मटेरियल मूवमेंट करवानी है या कोई वाल्व्स ऑपरेशन करवाने हैं या कोई भी कहीं भी, भी Application के लिए आप कंप्रेस एयर को इंडस्ट्री में काफ़ी यूज़ करते हैं। तो मान लो कि जो मेरी अभी की रिक्वायरमेंट है, मैं यहाँ पे मैं मुझे मैं चाहता हूँ कि मेरा जो भी प्रेशर है वो 2 केजी से अबव नहीं जाना चाहिए हमेशा। मेरी रिक्वायरमेंट ही 2 केजी है, या मान सकते हैं कि आठ बार का मेरे को प्रेशर आगे लाइन तक जो भी यहाँ पे हेडर्स रहेंगे, जहाँ पे मशीन्स, मान लो कि मशीन्स मेरी लाइंस लगी हुई हैं, वहाँ पे मेरे को सिर्फ सिक्स बार या एट बार की ज़रूरत है। हेडर तक एट बार देना, उसके आगे मैंने वो रेगुलेटिंग बार लगाए हुए हैं जो कि इसको रिड्यूस करके सिक्स बार तक जनरेट कर रहे हैं। तो मेरा पहला है कि मेरा यहाँ तक आठ बार से ज़्यादा प्रेशर हमेशा रहना चाहिए और इससे अब प्रेशर नहीं होना चाहिए। तो कंप्रेसर क्या कर रहा है, आठ के जी तो सेट कर दिया मैंने, आठ के जी ये एयर का प्रेशर जनरेट कर रहा है। यहाँ पे भी आठ के जी आपको देखने को मिल जाएगा और मैं चाहता हूँ कि आउटलेट पे भी हमेशा आठ के जी ही प्रेशर रहे। और इसके बीच में मैं यहाँ पे लगाऊंगा प्रेशर, जो भी ये आ, से एयर रिसीवर है, यहाँ पे मैंने एक पीआरवी Safety Valve मैंने यहाँ पे इंस्टॉल कर दिया और इसकी वैल्यू मैंने रख दी आठ के जी या आठ के जी, आठ पॉइंट फाइव के जी भी आप थोड़ा सा इसको सेट कर सकते हो, क्योंकि जो मेरी Application है वो आठ से मान लो कि आठ और नाइन के बीच में वो वेरी करती है बार का प्रेशर। अगर नाइन के जी भी है तब भी मेरे लिए कोई डैमेज नहीं करेगा जो भी आगे जहाँ पे भी एयर जा रही है। तो मेरी जो रिक्वायरमेंट है वो एट से नाइन के जी तक की है। अब मैं Safety Relief Valve को एट पॉइंट फाइव पे सेट कर दूंगा। आपको पता है ये स्प्रिंग जो रहता है यहाँ पे, इससे हम इस स्प्रिंग को टाइट या लूज करके इसको हम सेटिंग कर सकते हैं। तो इसलिए मान लो कि बाई चांस कभी कंप्रेसर से एट के जी जो प्रेशर हमने यहाँ पे सेट किया हुआ है, इसकी जो वैल्यू हमने सेट की है कि वो सिर्फ आठ के जी बनाएगा, बाई चांस उसका वाल्व फंक्शन करता है वो आठ के जी से ज़्यादा प्रेशर जनरेट करना शुरू कर देता है, उस सांस में क्या होगा, ये पीआरवी क्या होगा एट पॉइंट फाइव पे जैसे मैंने इसकी वैल्यू सेट की है तो एट पॉइंट फाइव से जैसे ही इसका प्रेशर हाई होगा ये यहाँ से एयर रिलीज कर देगा और सिस्टम में ये सिर्फ आठ पॉइंट फाइव के जी या उससे बिलो ही एयर का प्रेशर जाने देगा, जिससे हमारे हेडर पे कोई नुकसान नहीं होगा। और भी जितनी भी Application है, लाइंस हैं, वहाँ पे मेरे कोई भी सेफ्टी इंसिडेंट नहीं होगा, कोई डैमेज नहीं होगा। इसलिए सिस्टम में हमेशा Safety Valve लगाना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप भी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो, अगर आपको Application ऐसे कहीं दिखती है जहाँ पे आपको एयर या Steam से साथ डैमेज होने का खतरा है, तो आप हमेशा वहाँ पे पीआरवी जरूर लगाओ, Safety Valve जरूर लगाओ और Safety Valve की वैल्यू हमेशा सेट करो। और इसको ईयरली या क्वार्टरली मंथ पे इसको हमेशा चेक करो। चेक करने का कारण क्या रहता है, जहाँ पे मान लो कि आपके आप पास एक वाल्व है, इस वाल्व को क्लोज करो और यहाँ से प्रेशर कंप्रेसर से इंक्रीज करना शुरू करो। जब आपकी वैल्यू एट पॉइंट फाइव पे आ रही है, क्या वो एट पॉइंट फाइव पे बेस्ट जब भी गेज के पास पहुंचते हो क्या ये ब्लो कर रहा है, तो हमेशा उसको चेक करना भी बहुत ज़रूरी है। डे टू डे मेंटेनेंस करना बहुत ज़रूरी है। ऑयलिंग वगैरह करते रहो इसको।
तो इसी के साथ फ्रेंड्स video स्टॉप करता हूँ। आशा करता हूँ कि आपको video अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक और कमेंट ज़रूर कर दें, नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें, जिससे आपको ऐसी नई नई video आती रहेंगी। तो आज के लिए इतना ही। हैप्पी रहें और हेल्दी रहें। थैंक्स।